इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा और सिखाऊंगा कि आप लोग Fiverr की गिग पर एक ऑप्शन होता है स्कोप एंड प्राइसिंग के आगे, जिसका नेम होता है extra services in your gig on Fiverr. तो एक्स्ट्रा सर्विसेज आप कैसे लगा सकते हैं अपनी Fiverr की गिग में और इनका फ़ायदा क्या होता है, और जब आप लगा लेते हैं तो आपको आप गिग में कैसे शो होता है, मतलब फ़ायदा नुकसान क्या होता है और क्यों लगाना चाहिए। इस वीडियो में हम यही सब सीखेंगे। तो चलिए आए लगाते हैं अपनी Fiverr की गिग में एक्स्ट्रा सर्विसेज ताकि हमारी गिग बूस्ट कर सके।
Add extra services in your gig on Fiverr, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि एक्स्ट्रा सर्विस, लेकिन एक्स्ट्रा सर्विसेज को लगाने से पहले आप लोगों को देखना होगा कि आप लोगों की गिग की कैटेगरी क्या है। जैसा कि इस गिग की कैटेगरी क्या है, वर्डप्रेस यानी कि प्रोग्रामिंग। इस गिग की कैटेगरी क्या है, डाटा एंट्री। ये आप लोगों ने याद रखना, क्यों अभी मैं आपको बताता हूँ। हम चलते हैं प्राइसिंग में, यहाँ से हम करते हैं स्क्रॉल डाउन और ये रहा add extra services. अब यहाँ पर देखें कितने ऑप्शन हमें मिल रहे हैं, एक दो तीन, सिर्फ हमें तीन ऑप्शन मिल रहे हैं। अगर ज़्यादा ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके चौथा ऑप्शन ऐड कर सकते हैं, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट हमें सिर्फ तीन ऑप्शन मिल रहे हैं। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर आते हैं वर्डप्रेस यानी कि प्रोग्रामिंग की की कैटेगरी में, यहाँ पर देखते हैं हम चलते हैं प्राइसिंग में, यहाँ से मैं करता हूँ स्क्रॉल डाउन और देखिएगा अब यहाँ पर add extra services में हमें कितने ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहला एक ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, चौथा, पाँचवा, छठा, सातवां, इसके बाद आठवां, नौवां, दस, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, मतलब तकरीबन चौदह से पंद्रह ऑप्शन मिलते हैं। तो अब आप लोगों ने अंदाज़ा लगा लिया, ये इसलिए होता है क्योंकि आपकी गिग की कैटेगरी। तो अगर आप लोगों ने ध्यान करना है कि आपकी Fiverr की गिग उसकी कैटेगरी क्या है, उससे रिलेटेड एक्स्ट्रा सर्विसेज जो है ना वो आप ऐड कर सकते हैं। चले ये वाली हमारी गिग जो है ना वो डाटा एंट्री से रिलेटेड है। अब आपको बताता हूँ इसमें सिर्फ तीन ऑप्शन मिलते हैं, कौन से, एक्स्ट्रा आवर्स जो आप काम करना चाहते हैं, extra fast delivery और एडिशनल रिवीजन। रिवीजन का मतलब होता है कितनी दफ़ा एडिट कर करके देना चाहते हैं। हम यहाँ पर लिख देते हैं कि अगर आवर्स ज़्यादा दफ़ा एडिट करवाना चाहते हैं तो हम पाँच एक दफ़ा एडिट करने के पाँच डॉलर लेंगे, एक दिन में ही आ, आपको दे देंगे। और यहाँ पर आ, कितने आवर्स अगर इजाफी करवाना चाहते हैं तो हम जो है ना वो पाँच डॉलर लेंगे एक घंटे एक वीक में करने के लिए, दस डॉलर लेंगे दो घंटे एक वीक में करने के लिए, पंद्रह डॉलर लेंगे एक घंटा एक वीक में करने के लिए। तो इसी तरीके से आप लोगों ने extra fast delivery यानी कि पहला पैकेज जो है ना वो हमारा हम पाँच डॉलर लेंगे एक दिन में अगर जल्दी करवाना चाहते हैं। हमने पहला पैकेज एक दिन में रखा हुआ है तो इसका तो नहीं बनता, लेकिन अगर दूसरा पैकेज देखें, दूसरा पैकेज के हमने यहाँ पर लिखा है कि अगर ये वाला पैकेज हम चार दिनों में करके देंगे, लेकिन अगर कोई बंदा चार दिनों के बजाय दो दिनों में करवाना चाहता है तो हम पंद्रह डॉलर एक्स्ट्रा लेंगे। और तीसरा हमारा ये देखें हमने लिखा है छः दिन, यानी कि ये वाला ऑर्डर हम छः दिनों में करके देंगे मुकम्मल।
लेकिन अगर कोई बंदा छः की बजाय सिर्फ़ और सिर्फ तीन दिनों में करवाना चाहता है तो वो हमें बीस डॉलर ज़्यादा देगा, यानी कि पैंतीस और बीस पैंतालीस और फिफ्टी फाइव डॉलर हमें मिलेंगे इसी के, जो हम छः दिनों की बजाय सिर्फ तीन दिनों में करके देंगे। तो इसे बोलते हैं extra services. इसी तरीके से अगर हम लोग इसमें आ जाते हैं तो इसमें फिर डिफरेंट ऑप्शंस हैं। जो आप लोगों ने एक पेज ऐड करवाना चाहते हैं वर्डप्रेस का तो वो हम एक दिन में करेंगे पैंतालीस डॉलर का, और एडिशनल रिवीजन लेना चाहते हैं तो इतने डॉलर लेंगे। अगर कोई कंटेंट अपलोड करवाना चाहते हैं वर्डप्रेस पर तो हम एक दिन में करके देंगे चालीस डॉलर लेंगे। इसी तरीके से जो भी स्पीड ऑप्टिमाइज़ करवाना चाहते हैं तो हम भैया उसके लेंगे स्पीड ऑप्टिमाइजेशन के पचास डॉलर एक दिन में करके दे देंगे। इस तरीके से होस्टिंग सेटअप अगर आप करवाना चाहते हैं तो उसको डॉलर यहाँ पर लिख दें। और सोशल मीडिया के आइकन अगर आप लगवाना चाहते हैं अपनी वर्डप्रेस की वेबसाइट पे तो हम कहते हैं कि हम उसके एट्टी फाइव डॉलर लेंगे, दो दिनों में करके दे देंगे। अब हम करेंगे इसको सेव तो ये हमारी गिग में ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोगों ने अपना जो है ना वो extra services, अब आप लोगों को बता दूँ ये कहाँ पर लगा होता है। कोई भी गिग, जैसा कि मैं इस गिग को ओपन करता हूँ ना तो ये इसके प्राइसिंग में अब देखें, पता नहीं इसने लगाया हुआ या नहीं, अगर लगाया हुआ तो मैं आपको बता देता हूँ। ये ना इसकी प्राइसिंग में आता है, हाँ ये देखें इसने लगाया हुआ। अब देखें ये बोल रही है कि ये वाला पैकेज ये तीन दिनों में करके देती है, कितने पैसे लेती है, और सॉरी इसके कितने पैसे ले रही है, पंद्रह हज़ार रुपये तीन दिनों में ये करके दे रही है। लेकिन अगर हमने दो दिनों में करवाना होगा तो पंद्रह हज़ार की बजाय अठारह हज़ार रुपये, यानी कि तीन हज़ार इजाफी देंगे। इसी तरीके से ये वाला जो है ना वो हमें कह रही है, एक मिनट ये देखें, ये वाला पैकेज जो है तीस हज़ार रुपये में करके दे रही है बंदी, लेकिन अगर हम दस दिनों की बजाय हम सात दिनों में करवाना चाहते हैं तो वो हमें नौ हज़ार एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, यानी कि तीस हज़ार सात सौ की बजाय हमें चालीस हज़ार देने पड़ेंगे। तो आपको लग गई समझ, लेकिन इसमें नहीं है, क्यों? क्योंकि ये दे ही एक दिन में रही है, तो एक दिन से पहले तो बंदा कैसे कर सकता है, ठीक है। तीन दिनों वाला दो दिनों में करवाना चाहते हैं तो अठारह हज़ार, और ये जो है ना वो दस दिनों वाला सात दिनों में करवाना चाहते हैं तो नौ हज़ार एक्स्ट्रा चालीस हज़ार। इसी तरीके से अगर आप ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर लगाएंगे, यानी कि कंटेंट अपलोड ये वो, तो फिर वो यहीं पर शो कर देगा क्लाइंट। यहाँ से आपको जब रिक्वेस्ट ऑर्डर करेगा ना तो हर चीज़ आपकी आ जाएगी और आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोगों ने जो है ना वो यहाँ पर लगाना होता है ताकि क्लाइंट अगर जल्दी करवाना चाहते हैं तो वो आपको ज़्यादा पैसे दे दे। तो अगला सेशन जो है ना वो हमारा है डिस्क्रिप्शन एंड एफ ए क्यू का। तो अब कोई भी आपका सवाल हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप लोग ये सीखना चाहते हैं कि डिस्क्रिप्शन, वायरल डिस्क्रिप्शन कैसे लिखा जाए Fiverr की गिग का, तो आपके सामने जो वाली वीडियो आ रही है इसके ऊपर क्लिक करें।